नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 2 सितंबर 2022 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। Kiratpur Nerchowk four lane, Kiratpur Nerchowk four lane की दूसरी बड़ी टनल के मिले दोनों छोर तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो एसडीएम घुमारवीं राजीव ठाकुर ने बटन दबाकर जो है टनल में आखिर विस्फोट कर इसके दोनों छोर मिलाए। साल 2015 में निर्माण कार्य करते खुदाई के दौरान टनल का हिस्सा धंसने से जो है तीन मजदूर फंस गए थे। तस्वीरें आप देख सकते हैं। रोड एक्सीडेंट हिमाचल, दो सड़क हादसों में पाँच की मौत, एक लापता। तो हिमाचल प्रदेश में दो अलग अलग सड़क हादसों में पाँच लोगों की जो है मौत हो गई है और एक लापता है। शिमला जिले में नेरवा मीनस विकास नगर सड़क पर जो है इछाड़ी बांध से करीब छः किलोमीटर पहले एक कार दुर्घटनाग्रस्त होने से इसमें सवार तीन युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। मृतकों के दो शव खाई में क्षत विक्षत अवस्था में खाई में पड़े थे, जबकि एक गाड़ी की पिछली सीट में फंसा था। मृतकों में एक युवक निरमा में दुकान चलाता था, जिसकी पहचान दिलशाद 24 वर्षीय उर्फ दिल्ला पुत्र इब्राहिम निवासी निरवा के रूप में हुई है तथा दो अन्य युवकों की पहचान पामीश रांटा चौंतीस वर्षीय पुत्र रामा नंद रांटा व विक्रम हिमटा इकतीस वर्षीय पुत्र रमेश हिमटा निवासी कोटी सराहा ग्राम पंचायत पौड़िया के रूप में जो है हुई है। वहीं जो है 200 मीटर खाई में गिरकर जो है गिरी कार दंपति की मौत, बेटी लापता। तो किन्नौर जिले के यूला संपर्क मार्ग पर जो है बस स्टैंड के नज़दीक कार के 200 मीटर गहरी खाई में गिरने से जो है दंपति की मौत हो गई, जबकि बेटी अभी तक जो है लापता है। हादसा उस समय हुआ जब परिवार टापरी बाजार से यूला अपने के घर की ओर जो है जा रहे थे। एचपी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हिमाचल वन विभाग में 50 डिप्टी रेंजर बने रेंज अधिकारी, पदोन्नति आदेश जारी। तो प्रदेश सरकार ने 50 डिप्टी रेंजरों को जो है पदोन्नत कर रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर बनाया है। इसके साथ ही सरकार पदोन्नत अधिकारियों को नए स्टेशन पर तैनाती के आदेश भी जारी किए हैं। हिमाचल हाईकोर्ट अवैध खनन के मामलों पर सुनवाई के लिए विशेष खंडपीठ का गठन। तो अवैध खनन के 116 मामले हाईकोर्ट के समक्ष लंबित हैं। इन मामलों पर सुनवाई के लिए हाईकोर्ट ने विशेष खंडपीठ का गठन किया है। इन मामलों की सुनवाई मुख्य न्यायाधीश ए एस सैयद और न्यायाधीश तरलोक सिंह चौहान के खंडपीठ के समक्ष 21 सितंबर को होगी। धर्मशाला दलाई लामा बोले, आधुनिक शिक्षा पद्धति में करुणा को देना होगा स्थान। तो तिब्बती आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा ने करुणा के विषय को भारत की जो है आधुनिक शिक्षा पद्धति में उचित स्थान देने की वकालत की है। उन्होंने कहा कि विद्यार्थियों को करुणा धार्मिक विषयों के रूप में जो है पढ़ाने की बजाय आंतरिक शांति को बढ़ावा देने और उच्च मानवीय मूल्यों के रूप में पढ़ाया जाना चाहिए।
अपनी और बहन की जान बचाने के लिए तेंदुए से भिड़ गया पुलिस जवान। तो स्कूटी पर पुलिस जवान ललित चंदेल चौंतीस वर्षीय और उसकी बहन सीता देवी मंडी से घर की ओर जा रहे थे। मझवाड़ के थोड़ी पीछे कांडी गुल नामक स्थान पर जो है तेंदुए ने उनकी बहन पर हमला कर दिया। हिमाचल पीएम मोदी इस माह करेंगे बिलासपुर एम्स और हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज का लोकार्पण। तो पीएम मोदी के प्रस्तावित दौरे को लेकर हिमाचल प्रदेश के मुख्य सचिव आर डी धीमान ने अखिल भारतीय आयुर्वेदिक संस्थान संस्थान एम्स बिलासपुर में अधिकारियों की समीक्षा बैठक ली। उन्होंने कहा कि जल्द ही एम्स बिलासपुर में 150 बेड वाले आईपीडी की सुविधा का भी शुभ आरंभ होगा। एलपीजी न्यू प्राइस, हिमाचल में सस्ता हुआ व्यावसायिक एलपीजी सिलेंडर, जाने नए दाम। तो प्रदेश में व्यावसायिक एलपीजी सिलेंडर जो है इक्यानवे रुपये सस्ता हुआ है। सितंबर में कारोबारियों को जो है सिलेंडर खरीदने के लिए दो हज़ार सैंतालीस रुपये चुकाने होंगे। हिमाचल वेदर, हिमाचल में दो दिन भारी बारिश का अलर्ट, सात सितंबर तक मौसम खराब। तो मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार प्रदेश में सात सितंबर तक मौसम खराब बना रहने का पूर्वानुमान है। बल्क ड्रग पार्क से घटेंगे दवाओं के दाम, उद्योग मंत्री बोले ऊना को मिलेगा एक और बड़ा तोहफा। तो उद्योग परिवहन श्रम एवं रोजगार मंत्री विक्रम सिंह ठाकुर ने कहा है कि जिला ऊना को बल्क ड्रग पार्क मिला एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। गुरुवार को ऊना में एक प्रेस वार्ता में उन्होंने कहा कि बल्क ड्रग पार्क से न केवल प्रदेश का आर्थिक एवं सामाजिक विकास होगा, बल्कि दवाओं के दाम भी कम होंगे। पोंग झील पहुँचे प्रवासी पक्षी, बढ़ने लगी रौनक। तस्वीरें आप देख सकते हैं। पोंग झील का जो है जल स्तर काफ़ी बढ़ गया है। इसी के साथ जो है प्रवासी पक्षी भी झील में पहुँचना शुरू हो गए हैं। अभी तक करीब पाँच से दस हज़ार के प्रवासी जो है पक्षी पहुँचे हैं। कांग्रेस टिकट के आवेदनों की बाढ़, तो कांग्रेस मुख्यालय में टिकट के आवेदनों की बाढ़ आ गई है। इस बार तमाम रिकॉर्ड तोड़ते हुए आवेदनों का आंकड़ा तेरह सौ के पार जो है पहुँच गया है। हिमाचल हाईकोर्ट ने सुरक्षा रख, सुरक्षित रखा महिलाओं का बस किराए में पचास फीसदी छूट मामले का फैसला। न्यायालय को बताया महिलाओं को किराए में छूट देने का निर्णय कैबिनेट का। हिमाचल नशे में धुत होकर स्कूल पहुँचा मल्टीटास्क वर्कर, तेरह दिन पहले हुई थी हुई है तैनाती। बिलासपुर के बरठी स्कूल का है मामला, स्कूल प्रबंधन ने अधिकारियों को भेजी शिकायत। हिमाचल में सी एंड बी शिक्षक ट्रांसफर में उलझा शिक्षा विभाग, शिक्षा सचिव को लिखा पत्र। तो हिमाचल में सी एंड बी शिक्षक ट्रांसफर को लेकर जो है शिक्षा विभाग एक बार फिर से उलझ गया है। प्रारंभिक शिक्षा विभाग ने इस बाबत शिक्षा सचिव को पत्र लिखा है, जिसमें पूछा है कि सी एंड बी शिक्षकों के लिए पाँच फीसदी कोटा जो तबादले के लिए बढ़ाया गया है उसका इस्तेमाल कैसे किया जाए। यानी शिक्षा विभाग ने जो है शिक्षकों की एक जिला से दूसरे जिले में होने वाली म्यूचुअल ट्रांसफ़र में भी कोटे का इस्तेमाल को इस पर जो है सरकार से स्पष्टीकरण मांगा है।
तो दोस्तों ये थी आज की जो है टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।